दोस्तो आज हम सभी के घर में लेप्टॉप का होना या फिर डेश्टॉप का होना एक आम बात हो गई है दोस्तो हम अपना ज़्यादा तर समय अपने लेप्टॉप पर या अपने पीसी पर देते हैं यदि वही पीसी वही लेप्टॉप अगर स्लो काम करें बीच बीच में हैंग हो जाए तो हमें बहुत परशानी होती है दोस्तों अब आपकी सभी परशानी में दूर करने के लिए आया हूं आपका पीसी स्मुठ चले फास चले और पीसी में आने वाले सभी प्रॉब्लम का स्ट्रूशन मिलेगा आपको सिफ ज्ञान दीप चैनल पर दोस्तों अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको पीसी के रिगारी कोई भी परशानी कोई भी प्रॉब्लम कोई भी इस्शू हो उसका स्ट्रूशन आपको टुरंत Re e06 क्या कॉन सकी दोस्तों काम करते करते आपका लेफ्टोप पीसी हैंग हो जाता है क्या आप स्ट्राइट करते हो और उसको स्टार्ट होने में मिलने वाला है तो दोस्तों अंद तक हमारे साथ बने रहिए ताकि आपको पीसी के रिगार्डिंग लेप्टॉप के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम कोई भी परशानी अगर होती है तो आपको पूरा सेलोशन मेरे द्वारा आपको मिलेगा आप मुझे कमिट करके बत देने का प्रयाज करूँगा मैं सब्सक्राइब करिए ग्यान देव यूट्व चैनल को और इस बेल आइकन पर क्लिक करके आल वाला ओप्शन सेलेक्ट कर लेजे ताकि आपको सभी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले दोस्तों इसक्रीन पर जो आपको लेप्टॉप अभी दिखाई दे रहा है एक कश्टमर का लेप्टॉप है जिसे लिए मात्र अभी एक साल ही हुआ है और इस जो है कीबोर्ड में प्रॉब्लम है यह आई तरी फोट जनरेशन डेल वर्ष्ट्रो है और इसका सिश्टम बह काफी दाउन था और चालूं करने के बाद अब मैंने सोचा क्या पहले इससे जो है इसमें विंडो lo 10 ैट 12-10 का बूटिंग डूए इस पेंट्राइव मैंने लेप्टॉप में लगा और लेप्टॉप में लगाने के बाद पावर ऑन किया ऑन करने के पश्छाद मैंने एफ to में फ्रेस किया जोस्तों बूटिंग करने के लिए हमें उसके सिस्टम सौफटपनी बेड़ाता है तो हम पर F2 करके हम उसके जो है नोटिंग डिवाइस में हम आगए तो बूटिंग डिवाइस आने के बाद हम यहां सभी जानकारी लेंगे कि अकी सिस्टम कुंसा है लेप्टाप कुंसा है कितने जी भी रह में इसका हाड़िक्स या एसेशडी है वो सभी जानकारी हम जो है यहां पूरी जानकारी यहां पर हम इसको ले सकते हैं तो मैं यहां से फटा फटा फट जो है आ गया कि यहां पर 4GB RAM है Dell Westro है और 500GB है इसका Hardix है इस सभी जानकारी मैं यहां पर इसको समझा और समझने के बाद मैं जो है इसके booting device पर जो है जाना चाहा और मैं अपने keyboard के जो है right button से बोटिंग डिवाइस में गया और वहां पर first boot device में जाकर के अपने pen drive first boot जो आपको नीचे दिखाई दे रहा है first booting device वहां पर जाकर के जो मैंने HP का pen drive लगाया था उसको मैंने यहां पर इंटर करके select कर लिया और select करने के बाद आपको F10 button place करना है जिसके F10 करोगे आपको yes करना है yes करने के बाद अब आपका laptop आपके pen drive से चलेगा अब यहाँ पर आपको installation पूछा है, आपको yes करना है, install करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ term और license पूछा जाएगा, उसको agree करने के बाद यहाँ से आपको कौन सा version आपको चाहिए, यहाँ पर आप मैंने जो है window 10 pro, मैंने जो है यह select किया है, select करने बाद term और condition यहाँ पर आ और यह बाद ध्यान देना है कि आपको कौन से drive में इसको safe इस पर आपको window अप जो है upload करना है, तो उससे पहले format कर देना है, format करने बाद आपको next कर देना है, next करने बाद अब आपने जिस drive को format किया हुआ है, उसमें आपके system software अब upload होना start हो गया है, इसको upload होने में system अपना booting device अपना upload होगा, upload होने के बाद यह system automatic ही आपका reboot हो जाएगा, reboot का मतलब यह होता है कि आपका system restart हो जाएगा, तो दोस्तों यहाँ पर जो है मेरा तीनों जो हो गया, चौता भी हो गया है, और चौता होने के बाद अपना system automatic जो है reboot होने के लिए तयार हो गया है, आप इसक्रीन पर यहाँ पर देख पा रहे हो, अब मेरा system बंद हो गया है, बंद होने के बाद अब system automatic चालू होगा, और चालू होने के बाद जो मेरा system service से starting service से वो चीज़ हम यहाँ पर apply करेंगे, तो चले जो है अब उस चीज़ के लिए हम तयार होते है, ready हो जाते है, त दोस्तों यहाँ पर जो है मेरा system फटा फट अब जो है upload हो रहा है, और upload होने के बाद यहाँ पर कुछ आप से कुछ राइस लिए पूछा जाता है, कुछ आप से जो है term or condition, आपको कुछ condition पूछा जाता है, आपको सारी condition को जो है अपने जो है उचित अनुसार आपको select कर जैसे कि मुझे language English चाहिए, तो मैंने English यहाँ पर ले लिया है, और मुझे English पर कौन से इंडेन चाहिए, कीबोर मुझे इंडेन चाहिए, तो इंडेन रख लिया है, यहाँ पर यह नहीं चाहिए, तो आप इसकी भी आप कर सकते हो, उसके बाद आपको यहाँ पर internet connection पूछ होती जा रहा है, तो मैंने एक्चुलिस का उतनाम P, जितने पी आ रहे हैं, वही मैंने नाम रखा, और नाम रखने वाद फिर एक्टिबेटिक पी बी करके जो है वह पासवर्ड भी ले रहा है, तो मैंने यहाँ पर दिमाग लगा करके, मैंने backspace दबा करके, तुरद मैंने नेक्सट कर दिया चैवां पर बिदाऊंट पासवर्ट का जो है मेरा यह लॉगन यहां पर हो रहा तो हमने लेक्स करके महिं अपने सिस्टम के में ड должна यहां पर देख सकते हो थोड़ा सा वक्त लगता है थोड़ा समय लगता है तो अपना यह रिबूर्ट सिस्टम चलता रहता है तो थोड़ा सा इंतजार करना बहुत सरुभी होता है तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो यहां पर फटाफर मेरा यहां पर जो है और मैं तो मैंने कीबोर्ड ओपन किया ओपन करने बाद मैंने उसमें बहुत सारी कच्रे तो साफ किया और पी बटन के कुछ जो है भाग माँ पद दब गया थे उसको मैंने थोड़ा सा सही किया ताकि वो जो है चल सके कि नए पी कीबोर्ड लेने पर आपको हजार दो हजार करने पड़ते हैं लेकिन मैंने इसको जो है अपने जो है कम बजट में ही और इसको जो है मैंने सामने वाले को खर्चान ना करने के इरादे से मैंने कीबोर्ड कुछ से फ्रेम करके जह मैंने बना दिया और मैंने इस तरह मैंने डेक्स्ट आप पर आइकन के सेट करना है इस झाल झाल झाल